नमस्कार, गुरु ज्ञान के डेली न्यूज अपडेट प्रोग्राम में आपका स्वागत है। इस डी एन यू में चर्चा का विषय है uapa यानी Unlawful Activities Prevention Act. Guwahati उच्च न्यायालय के द्वारा uapa की धाराओं के अंतर्गत गिरफ्तार पंद्रह लोगों को जमानत दे दी गई है। इन लोगों पर अफगानिस्तान में तालिबानी शासन के समर्थन में सोशल मीडिया पर पोस्ट लिखने का आरोप था। बात करें इस एक्ट की पृष्ठभूमि की तो उन्नीस सौ सड़सठ में देश में गैर कानूनी गतिविधियों पर प्रभावी नियंत्रण के लिए uapa कानून लाया गया था। किसी व्यक्ति या संघ के द्वारा भारत की क्षेत्रीय अखंडता और संप्रभुता को बाधित करने के उद्देश्य से की गई किसी भी कार्रवाई के मामले को uapa के अंतर्गत शामिल किया जाता है। भारत में बाह्य सुरक्षा जैसे सीमापार आतंकवाद, पूर्वोत्तर में विप्लव और आंतरिक सुरक्षा जैसे नक्सलवाद, संगठित अपराध जैसी चुनौतियां विद्यमान हैं। ऐसे में अपराधियों के मन में कानून के प्रति भय पैदा करने के लिए uapa जैसे कठोर कानून की आवश्यकता महसूस की गई थी। uapa में दो हज़ार चार, दो हज़ार आठ और दो हज़ार बारह में संशोधन के बाद कानून के दायरे को व्यापक बनाते हुए इसमें देश की सुरक्षा के लिए खतरा पैदा करने वाले कार्य, उसकी आर्थिक सुरक्षा जैसे वित्तीय और मौद्रिक सुरक्षा, भोजन, आजीविका, ऊर्जा, पारिस्थितिक तथा पर्यावरण सुरक्षा जैसे विषयों को शामिल किया गया है। यह कानून संविधान के अनुच्छेद उन्नीस के द्वारा प्रदत्त वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, शस्त्रों के बिना एकत्र होने के अधिकार और संघ बनाने के अधिकार पर युक्तियुक्त प्रतिबंध आरोपित करता है। uapa की कुछ विशेषताएं हैं, जैसे इस कानून के प्रावधान के अनुसार केंद्र सरकार किसी गतिविधि को यदि गैर कानूनी मानती है तो आधिकारिक राजपत्र के माध्यम से इसकी घोषणा करके उसे अधिनियम के तहत अपराध बना सकती है। इसमें अधिकतम सजा के तौर पर मृत्युदंड और आजीवन कारावास का प्रावधान है। जांच एजेंसियां गिरफ्तार व्यक्ति के विरुद्ध एक सौ अस्सी दिनों में चार्जशीट दाखिल कर सकती हैं। यह कानून भारतीयों के साथ साथ विदेशी नागरिकों पर भी लागू होता है। अपराध भारत में हुआ हो या भारत के बाहर, uapa की धाराओं में कार्यवाही की जा सकती है। यह व्यक्तिगत स्वतंत्रता और असहमति के अधिकार के हनन का विषय है। क्योंकि uapa के अंतर्गत कठोर सजा का प्रावधान है, सरकार अपने विरुद्ध असहमति को दबाने के लिए इस कानून का दुरुपयोग कर सकती है। uapa के मामलों में सुनवाई में देरी होती है। लगभग पिचानवे प्रतिशत मामले अभी तक लंबित हैं। अपराध को साबित कर पाने की दर काफी कम है। यह कानून संघीय प्रावधानों का उल्लंघन करता है और यह पुलिस राज्य का विषय है, परंतु यह संशोधन एन आई ए को संपत्ति को जब्त करने का अधिकार देता है, जो कि राज्य पुलिस के अधिकार क्षेत्र में कमी करता है।